अब भाई ऐसे ही थोड़ी ना Preityप्रेरणा की remedies और इनसे जुड़े सदस्यों को कमाल कहा जाता है। ये जो रिजल्ट्स आप देख रहे हैं ये हमारे परिवार के दो सदस्य नैनिका और डॉक्टर आयुषी के रिजल्ट्स हैं, जो कि स्वयं उन्होंने मुझे भेजे हैं। इनसे हुई वार्तालाप जो मैंने चैट के दौरान की है ये मैं आगे वीडियो में आपको दिखाने वाली हूँ, लेकिन ये जो बिफोर आफ्टर आप देख रहे हैं ये इन्होंने मुझे भेजे हैं, मैंने क्यूरेट नहीं किए। जी हाँ, ये उनका कॉन्फिडेंस है जो वो परिवार के साथ शेयर करना चाहते हैं और आपको बताना चाहते हैं कि सिंपल सी remedies में कितनी ताकत है। अगर आपके चेहरे पर एक्टिव pimples हैं, acne मार्क्स हैं, स्कार्स हैं जिनको आप फिक्स करना चाहते हैं यूजिंग natural remedies, तो आपको डिसिप्लिन होना पड़ेगा, जैसा मैं बता रही हूँ वैसा फॉलो करना पड़ेगा। एंड I assure you कि आपकी जो भी कंडीशन है स्किन की फिलहाल वो बेटर ऑफ होने लगेगी and you will be really happy. Ready everybody? आइए जानते हैं what all needs to be done. Hello to my wonderful people present over here, welcome back to the channel. आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ हैं और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे हैं। भाई हम सभी चाहते हैं कि हमारी स्किन फ्लॉलेस हो, हम बहुत ही ज़्यादा प्रेजेंटेबल हों, हम बिना किसी मेकअप या टचअप के घर से बाहर जा सकें। लेकिन कई बार वो pimples, एक्नेज और वो जो स्कार्स चेहरे पर आ जाते हैं ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट कर देते हैं कि हल्का सा टचअप तो करना ही पड़ता है। और करिए भी, अगर आपका कॉन्फिडेंस उस टचअप से बढ़ता है तो भाई मैं कभी नहीं बोलूँगी कि मत कीजिए, डेफिनेटली कीजिए। लेकिन मैं जो आपको बताने आती हूँ वो ये बात है कि आप लोग natural remedies के, अ, हेल्प से उसको फिक्स करते रहिए, उसको अंदर से हील कीजिए। देखिए टचअप कुछ समय के लिए ठीक है, लेकिन लाइफ टाइम के लिए एक विकल्प नहीं हो सकता है। इसीलिए natural remedies से सही तरीके से सही ड्यूरेशन के अंदर आप इसको फिक्स कर लें तो आपके लिए बहुत अच्छा होता है। बस इतनी सी बात बताना चाहती हूँ और इसी के तहत कुछ स्टेप्स आज आपको बता रही हूँ जिसको आप एक्टिव pimples के होते हुए भी अगर फॉलो करते हैं तो आपकी स्किन में आपको अपलिफ्टमेंट दिखती है, जो परेशानियाँ हैं वो सॉल्व होती हुई दिखती हैं और आपको सही नतीजे पर यानी कि फ्लॉलेस स्किन तक आप पहुँच पाते हैं। रेडी एवरीबॉडी? तो ध्यान से सुनिए। सबसे पहले आप इस वीडियो को जाकर चेकआउट कीजिए। इसमें मैंने do it yourself face wash बताया है जो कि एक ड्राई फेस वॉश है। अगर आप इसको देखेंगे तो आप वहाँ पाएंगे कि मैं समझा रही हूँ कि फेस वॉश सिर्फ स्लिपरी हो, झाग बनाए, खुशबूदार हो, वो नहीं होता। फेस वॉश वो चीज़ है, वो वस्तु है जिसके इस्तेमाल से आप अपने चेहरे को क्लीन कर सकते हैं। फेस वॉश का पर्पस वही होता है। अब थोड़ा एडवर्टाइजमेंट एंड थोड़ा सा यू नो शो बिज में उसको थोड़ा सा फैंसी कर दिया है, कमर्शलाइज कर दिया है, लेकिन ध्येय ये था कि आपके चेहरे से हर प्रकार की गंदगी को हटाया जा सके, जो कि आप इससे बहुत आसानी से कर सकते हैं। आपकी स्किन जो कुछ भी आप इस पर लगाते हैं इसका 60 से 70% तक एब्जॉर्ब करता है। जी हाँ, आप चाहें आप ना चाहें एब्जॉर्प्शन तो होती है, यानी कि आपके इंटरनल बॉडी तक चला जाता है। तो अगर आप इसको किसी केमिकल से क्योर करते हैं तो आप सोचिए वो आपकी स्किन भी एब्जॉर्ब कर रही है। तो इससे बेहतर है कि जो आप ऑलरेडी खा रहे हैं, आपकी स्किन खा रही है, आपका पाचन क्रिया खा रही है, आपके शरीर जिस चीज़ के लिए कंफर्टेबल है वही अगर दिया जाए तो बेहतर विकल्प होगा। हाँ कि ना? ज़रा मंथन कीजिएगा। बस ये आपको अपने लिए प्रिपेयर करना है। इसको बनाना बहुत आसान है। आपको दो टेबलस्पून बेसन का पाउडर चाहिए, दो टेबलस्पून सैंडलवुड पाउडर चाहिए यानी कि चंदन पाउडर। अगर आपके पास इनमें से कोई भी चीज़ नहीं हो तो आप स्किप कर दीजिए फ़िलहाल के लिए, पर कोशिश कीजिए वो वो चीज़ आप ले आएँ और इसमें ऐड ऑन कर दें। वन टेबल स्पून आपको लेना है कॉफ़ी पाउडर। याद रखिएगा बारीक महीन पिसा हुआ ना चाहिए होना चाहिए, इंस्टेंट कॉफ़ी की तरह बिल्कुल पाउडर हो जाना चाहिए, क्योंकि खुरदुरा होगा तो आपकी स्किन में फ्रिक्शन होगा जो कि बैरियर को ब्रेक कर सकता है, तो आपको बहुत सावधान रहना पड़ेगा। एक चम्मच आपको लेना है मुल्तानी मिट्टी, जो कि इतना खूबसूरत चिकनाई है जो हम चाहते हैं ना स्लिपरीनेस अपने फेस वॉश से, वो आप इससे अचीव कर सकते हैं और बहुत आसानी से आपके चेहरे को ये क्लीन कर देता है। Last but not the least, one tablespoon of turmeric, यानी कि वाइट टर्मरिक जिसको कहते हैं। अगर किचन टर्मरिक ले रहे हैं तो एक चौथाई चम्मच लीजिएगा, इससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि वो रंग दे देता है चेहरे को, जो हम बिल्कुल नहीं चाहते हैं। हम सिर्फ सफाई करना चाहते हैं। और अगर कोई बैक्टीरियल इन्वेजन चेहरे पर हो रहा है, जो कि पस पिंपल या किसी भी तरह का you know infection हो सकता है, उसको क्योर करता है टर्मरिक। तो यहाँ पर इन सभी चीज़ों को लेने के बाद आप अच्छे से मिला लीजिए, एक एयर टाइट कंटेनर में रख लीजिए और एवरी सिंगल डे आप इससे, अगर आप चाहें तो दिन का पहला फेस वॉश जो आप करते हैं मॉर्निंग आवर्स में, वो आप इससे कर सकते हैं। शाम को आप अपना market based face wash use कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। क्या चेहरे पर ऑयल आता है, रह जाता है? बिल्कुल नहीं। कोई डर्ट, कोई पोल्यूटेंट, किसी भी प्रकार का कोई डिपोजिशन आपके चेहरे पर रहता ही नहीं। क्या ये चेहरे को ड्राई करता है? जी हाँ, इसमें मुल्तानी मिट्टी है, तो बहुत से लोगों के लिए, कम नहीं, बहुत से लोगों के लिए डिहाइड्रेटिंग होगा। इसीलिए मॉइस्चराइजेशन इसके बाद ज़रूरी होती है, जो कि आप एलोवेरा जेल या जो भी मॉइस्चराइजेशन आप करते हैं, मॉइस्चराइज़र का इस्तेमाल करते हैं, वो आप कर सकते हैं। इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है अनटिल एंड अनलेस आप इनमें से किसी भी एक चीज़ के लिए एलर्जिक नहीं हैं। अगर हैं तो आप स्किप कर सकते हैं, बाकी चीज़ों को मिला के उनका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही जेंटल क्लेंजर है, यानी कि आपकी स्किन को आ, मतलब बहुत ज़्यादा रिप ऑफ नहीं करता है, लेकिन फिर भी किसी भी प्रकार का ऑयल, डर्ट, डिपॉजिशन उसको क्लीन कर देता है। क्या हम इसको फेस पैक की तरह यूज़ कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। आप थोड़ा सा फेस पाउडर यही लीजिए, फेस वॉश लीजिए, हल्का सा डाइल्यूट कीजिए किसी भी चीज़ से, दही मिला लीजिए, शहद मिला लीजिए, रोज़ वाटर मिला लीजिए, मिल्क मिला लीजिए, जिसके लिए आप कंफर्टेबल हैं। अच्छे से मिला के अपने चेहरे पर लगा रहने दीजिए और कुछ समय पश्चात 10 से 15 मिनट आप फेस वॉश कर लीजिए and you are good to go. ज़रूरी नहीं है आपको रगड़ा रगड़ी ही करनी है एवरीडे। एक दिन आपने इसको स्क्रब की तरह यूज़ किया, बाकी दिन फेस पैक की तरह यूज़ किया, काम ये फेस वॉश का ही करेगा। So do give it a try.
क्या बच्चे यूज़ कर सकते हैं? बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। बच्चे, बड़े, बूढ़े सब इस्तेमाल में ला सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। शेल्फ लाइफ कितनी है? महीनों है। अगर आप एयर टाइट कंटेनर में रखते हैं तो ये महीनों रह सकता है, कोई परेशानी नहीं है। अगर आपको लगता है कि आपको ये सूट नहीं कर रहा है तो और भी विकल्प मैंने शेयर किए हैं, आप उनको भी ट्राई कर सकते हैं या फिर आप ऑल्टरनेटिवली इनको ट्राई कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। तो चलिए, फेस वॉश तो हमने रोज़ यूज़ कर लिया, अब क्या? अब है रेमेडियल एक्शन नंबर टू, जिसके लिए हमें एक टोनर आपके चेहरे के लिए बनाना है। मैं आप सभी को बताती हूँ कि सी टी एम कितना इंपॉर्टेंट है, क्लेंजिंग, टोनिंग एंड मॉइस्चराइजिंग। तो क्लीन तो हमने कर लिया, अब बात करते हैं टोनिंग की। टोनिंग का तात्पर्य होता है कि आपके जो रोम छिद्र हैं इनको थोड़ा सा you know stiff करना, टाइटन करना, जो कि कई बार ऑयल के डिपॉजिशन से या किसी भी डिपॉजिशन से ज़्यादा खुल जाते हैं, तो ओपन पोर्स की परेशानी हो जाती है या फिर उनमें और ज़्यादा डिपॉजिशन हो जाता है और भी बहुत सारी समस्याएं हो जाती हैं, जिनके लिए एक बहुत ही सिंपल सा टोनर हम बनाएंगे जो कि हर स्किन टाइप को सूट करता है। इनफैक्ट जिनकी स्किन सेंसिटिव है उन्होंने भी मुझे अपडेट किया है कि ये टोनर ने उनके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट्स दिए हैं। और यहाँ तो आपको मैंने बिफोर आफ्टर दिखाई दिए हैं हमारे दो सदस्यों के कि क्या गजब के रिजल्ट्स उन्होंने अचीव किए हैं। इस टोनर को प्रिपेयर करने के लिए आपको एक से दो कप पानी बॉईल करना है और इसमें आपको लेना है ग्रीन टी। अगर आपके पास टी बैग्स हैं तो आप उसका इन्फ्यूजन कर लीजिए, अगर आपके पास लूज ग्रीन टी है आप उसको यूज़ कर लीजिए, जैसे आप कंफर्टेबल हैं। It's there is no hard and fast rule. आप आराम से जिस ग्रीन टी के लिए कंफर्टेबल हैं वो इसमें लीजिए, अच्छे से खौला लीजिए। जब ये एक कप तक रह जाए, यानी कि आधा ही रह जाए, हमें कॉन्सेंट्रेटेड चाहिए, इसको आप ठंडा होने देंगे और एक स्प्रे बॉटल में ले लेंगे। आपका ग्रीन टी टोनर बनकर रेडी हो चुका है। अगर आपको बहुत सिवियर pimples हो जाते हैं या acne का इशू होता है, ब्रेकआउट्स बार बार हो जाते हैं, तो आप इसमें अप्रॉक्सीमेटली चार से पाँच drops tea tree essential oil की ले सकते हैं। It is so refreshing, such amazing consistency कि आप खुशी हो जाएंगे। मैं मल्टीपल बैचेस यूज़ कर चुकी हूँ खुद और बहुत सारी मेरी ऑडियंस जिन्होंने ट्राई किया है, प्लीज़ नीचे लिखकर बताइए ताकि जो नए लोग आए हैं उनको कॉन्फिडेंस मिल सके कि green tea toner is one of its kind. आप भूल जाएंगे जो भी टोनर आप अभी तक इस्तेमाल कर रहे हैं, आप बोलेंगे मैं घर पे ही प्रिपेयर कर सकता हूँ या कर सकती हूँ। जी हाँ, लड़के और लड़कियाँ बराबर इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। It is very amazing toner, do give it a try. Is there any side effect? Not that I can point, लेकिन अगर आप एसेंशियल ऑयल के लिए कंफर्टेबल नहीं हैं तो आप उसको कंप्लीटली अवॉइड कर सकते हैं, स्किप कर सकते हैं। सिर्फ green tea decoction is sufficient इस टोनर को प्रिपेयर करने के लिए। क्या बच्चे यूज़ कर सकते हैं? बच्चों को एसेंशियल ऑयल से दूर रखिए। सिर्फ ग्रीन टी बना रहे हैं तो येस, बच्चे भी यूज़ कर सकते हैं, हर कोई यूज़ कर सकता है, लड़के लड़कियां, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। क्या इसकी शेल्फ लाइफ कम हो जाएगी अगर हम फ्रिज से बाहर रखते हैं। किसी भी चीज़ की शेल्फ लाइफ कम हो जाएगी अगर आप उसे रेफ्रिजरेट नहीं करते हैं तो। अगर रेफ्रिजरेट करते हैं तो तीन हफ्तों तक ये आसानी से रह सकता है बिना किसी डाउट के, इनफैक्ट उससे ज़्यादा रह सकता है। मैं आपको you know shorter bracket बता रही हूँ कि तीन हफ्ते तो आप इत्मीनान से इस्तेमाल में ला सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। क्या हम इसको एक्टिव पिंपल के ऊपर ट्राई कर सकते हैं? जी, इस वीडियो में आप जो कुछ भी सुन रहे हैं वो सब कुछ आप एक्टिव पिंपल के ऊपर ही इस्तेमाल करने वाले हैं ताकि वो धीरे धीरे सेटल डाउन हो जाए और आपको बेहतरीन रिजल्ट्स मिले। Green Tea Toner का preparation, application, every possible demonstration आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। आप जाकर इसे चेकआउट कर सकते हैं और अपने लिए ट्राई कर सकते हैं। इसमें मैंने विस्तार में बताया है कि इसके बेनिफिट्स क्या हैं, साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, एवरी पॉसिबल डिमेंशन। तो अगर और सुनना चाहते हैं तो जाइए और इसको चेकआउट कीजिए। Now talking about remedial action number three, जिसके लिए आपको इस वीडियो को चेकआउट करना चाहिए। इस वीडियो को मेरे परिवार के इतने सारे लोगों ने प्यार दिया है, ट्राई किया है कि इसका कमेंट सेक्शन अगर आप पढ़ेंगे ना तो आपको समझ में आ जाएगा कि भैया ये तो कमाल कर चुका है। और जब वीडियो देखेंगे तो आप बोलेंगे कि भाई ये क्या है भाई प्रेरणा, ये तो बहुत बेसिक सी चीज़ है। जी हाँ, आप किसी भी प्रांत में, किसी भी ग्राम में, कहीं भी जाकर किसी से भी पूछेंगे ना कि भाई इस, इस मिक्सचर को क्या कहते हैं, तो कोई उपटन कहेगा, कोई कहेगा फेस वॉश, कोई कुछ भी कह सकता है। मैं इनको फैंसी नेम देती हूँ अपनी रेमेडीज़ को ताकि मैं अपने प्यारी सी ऑडियंस को अट्रैक्ट कर सकूँ और समझा सकूँ कि भले ही नाम फैंसी है पर काम वही है जो आपकी स्किन को चाहिए। जी हाँ, यही बेसिस है हमारी स्किन क्लेंजिंग का, स्किन केयर का, और ये बहुत अच्छे रिजल्ट्स देता है। So many people are so happy, तो please give it a try. मैंने बोला ना, इसका कमेंट सेक्शन जाकर ज़रूर चेक करना, भले ही रेमेडी ना करो। इसको प्रिपेयर करने के लिए आपको सबसे बेसिक इंग्रेडिएंट चाहिए and that is besan, that is gram flour. इसको, इसमें आपको दही ले सकते हो आप, चुटकी भर हल्दी ले सकते हो आप, आप इसमें पानी ले सकते हो, रोज़ वाटर ले सकते हो, जिस चीज़ के लिए आप कंफर्टेबल हो ना वो ले सकते हो। और अच्छे से मिला के, मतलब की ingredient is besan and lemon juice, थोड़ा सा lemon juice, not more than that. अगर कंफर्टेबल नहीं है तो टोमेटो जूस ले लीजिए, नहीं है कंफर्टेबल स्किप कर दीजिए। अच्छे से मिला के अपने चेहरे पर लगा लीजिए। डिटेल में इसके बारे में मुझसे जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर चेकआउट कीजिए, बिकॉज यहाँ पर मैंने विस्तार में बताया है प्रोज कॉन्स, कैसे यूज़ करना है, एप्लीकेशन, एवरीथिंग, तो वो आप देखिए। तो ये तीन चीज़ें अगर आप फॉलो करते हैं तो आपकी स्किन पर कोई भी फ्लॉ है, पिंपल है, acne है, स्कार्स हैं, ब्रेकआउट्स हैं, किसी भी तरह का कोई डिसकलरेशन है, इसको आप एड्रेस करने लग जाते हैं। इस वीडियो में मैंने सेवन डेज़ का चैलेंज दिया है। It is only to tell you, to initiate you कि भाई हाँ, इस तरह से अगर हम शुरुआत करें तो बेहतर रिजल्ट्स पा सकते हैं। तो ज़रूर इसको ट्राई कीजिए। इन तीनों चीज़ों को एवरी सिंगल डे करना है and you will see amazing amazing results on your skin. So my wonderful people, अब आपको समझ में आया कि natural remedies कितनी पावरफुल होती हैं। ये शोध किया जा चुका है कि आपकी त्वचा जो कुछ भी आप लगाते हैं उसका 50 से ज़्यादा प्रतिशत यानी कि 60 टू 70 परसेंट एब्जॉर्ब कर लेती है, खा लेती है, आपके ब्लड स्ट्रीम में आ जाता है, जैसा कि मैंने शुरुआत में आपको बताया था। इसी ये मैं आपको दोबारा इसलिए बता रही हूँ क्योंकि ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है जो आपको ये समझाती है कि आपको अपनी त्वचा पर मोस्ट ऑफ द टाइम वो चीज़ें यूज़ करनी चाहिए जो कि खाद्य हैं, जो कि आपका शरीर कंफर्टेबल है लेने के लिए। अगर आप बहुत ज़्यादा serums, toners, market based products का इस्तेमाल करते हैं तो यकीन मानिए इन द लॉन्ग रन न सिर्फ आपकी सेहत, न सिर्फ आपकी हेल्थ, दोनों सेम होते हैं, न सिर्फ आपकी, अ, स्किन ये इफेक्ट होती है, अपितु ये जो स्ट्रेस आपको देती है आपकी ओवरऑल हेल्थ इम्पैक्ट हो जाती है। तो प्लीज़ इस चीज़ का ख्याल रखिए, natural remedies और, अ, मार्केट बेस्ड प्रोडक्ट्स का एक अच्छा सा बैलेंस बनाइए जिसमें तराजू तो हमारा natural remedies का थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए। And then you can try whatever you want. आपको जो सीरम टोनर ट्राई करना है करिए, लेकिन नेचुरल चीज़ें अपनी स्किन पर लगाते रहिए। It's a humble request. जब आप इस चीज़ को कर लें, आपको रिजल्ट्स मिलें, तो आपको पता है कि आपको वापस इस वीडियो में आना है और, अ, हमें नीचे लिखकर बताना है कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। अगर आप कॉन्फिडेंट हैं अपना रिजल्ट्स पूरे परिवार के साथ शेयर करने के लिए तो अपने बिफोर आफ्टर मुझे शेयर कीजिए मेरी इंस्टा हैंडल पर, अ, मुझे डीएम कीजिए। मैं मोर देन हैप्पी हो जाऊंगी यहाँ अपने परिवार के साथ उनको शेयर करने के लिए, ताकि उन्हें भी कॉन्फिडेंस मिले और वो भी इसको कर सकें। तो हमेशा की तरह आशा करती हूँ कि मेरे परिवार को मेरी ये प्रस्तुति पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो थम्स अप देना मत भूलिएगा। आप सभी से मिलती हूँ अपने अगले वीडियो में with something magical. Till then take really good care of yourself and please जानिए इस बात को कि मैं आपसे कितना प्रेम करती हूँ। Lots of love, take really good care.